हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व के केमिस्ट्री का जो एग्जाम हुआ है उसके सेट फर्स्ट का जो है आंसर की लेकर आया हूं और रियल आंसर की और रियल क्वेश्चन है जो कि एकदम हंड्रेड परसेंट सही आंसर लेकर आया हूं। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं क्वेश्चन के ऊपर और देखते हैं, जल्दी जल्दी इसका आंसर मिला लेते हैं। आप लोग देख लेंगे कि आपका कितना सही आंसर हुआ है। तो चलते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है, अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ है। तो वह जो है अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ है वह O2 है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, मिथाइल एमीन को बनाया जा सकता है। तो मिथाइल एमीन को जो है हॉफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा जो है बनाया जा सकता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपर पायराइड का सूत्र है। तो कॉपर पायराइड का जो सूत्र है वह है C U F E S N two. तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीरो दशमलव जीरो मोल ग्लूकोज विलायक की तुलना में जीरो दशमलव zero one mole M G C L two विलायक के हिमांक के अवलन है। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, लगभग तीन गुना हो जाएगा। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, ज्विटर आयरन बनाने में कौन समर्थक है? तो ज्विटर आयरन बनाने में जो समर्थन है वो है S two N C H two C W H. इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रगलन विधि में धातु के ऑक्साइड के उपचयन में प्रयुक्त होता है। तो प्रगलन विधि में धातु के ऑक्साइड में उपयुक्त प्रयुक्त होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी होगा, ऑप्शन बी होगा, कार्बन प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट है, एक शून्य कोटि की अभिक्रिया ए प्लस बी सी के लिए दर है। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन सेवन का, क्वेश्चन सेवन का वो ऑप्शन ए सही है, दर K A naught into B naught. Next question देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर एट जो है, कैल्शियम फास्फोरस के शुष्क आसवन से प्राप्त होता है। तो इसे जो है H H C H O प्राप्त होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी तत्वों का मानक उपचयन विभिन्न द्वारा जीरो दशमलव अड़सठ वॉल्यूम इतना वॉल्यूम दिया रहेगा। तो इस नाइन्थ का जो आंसर है वो ऑप्शन डी है, B is greater than C is greater than A. Next देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंजाइम क्या है? तो इंजाइम जो है एक प्रकार का प्रोटीन है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्फाइड अयस्कों का साद्रण किया जाता है। तो सल्फाइड अयस्कों का जो साद्रण है वह फेन उत्पादन विधि द्वारा किया जाता है, मतलब फोर्थ फोर्टेशन प्रोसेस के द्वारा किया जाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट है, टिंडल प्रभाव पाया जाता है। तो टिंडल प्रभाव जो है वह सोल्स में पाया जाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्किन हैलाइड एवं सोडियम धातु के बीच अभिक्रिया कहलाती है। तो वह जो है वुड्स अभिक्रिया कहलाती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, C R H two four C L two संकुलन में सी आर की ऑक्सीकरण क्या होती है? तो सी आर की ऑक्सीकरण जो है वह प्लस तीन होती है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीरवादर ठोस का उदाहरण है, तो वीरवादरा ठोस का जो उदाहरण है वह हीरा है, डायमंड है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रिया C two S V R K O H alcoholic का उत्पादन है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है, C H two equal C H two, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी फिल्म प्लेट में किसका आवश्यक घटक होता है? तो फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में जो है आवश्यक घटक जो है सिल्वर ब्रोमाइड का होता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई सामान्य होती है? तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, शून्य होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें एल्डोज संघनन अभिक्रिया होती है? तो एल्डोज संघनन अभिक्रिया जो है C H three C H O में होती है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरीन अमोनिया की अधिकता से अभिक्रिया करने वाला बनता है, तो बीस का जो आंसर है वो ऑप्शन सी है, N two plus N H four C L. Next question देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है? तो इनमें से जो है निम्नलिखित में से वह मोलवता मतलब मोललिटी जो है मतलब मोललता जो है ताप से प्रभावित नहीं होता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रिया C H three N C N H O पर का उत्पादन क्या है? तो इसका जो उत्पादन है वो है C H three C W H, इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, क्योंकि मैं आपको एकदम सटीक आंसर बता रहा हूं। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको भी अच्छा लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बंध सबसे ज़्यादा प्रबल होता है? तो निम्न में से जो है वह C L equal C L बंध जो है सबसे ज़्यादा प्रबल बंध होता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट है, विटामिन ए कहलाता है, तो विटामिन ए जो है वह रेटिनॉल कहलाता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु है, तो हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु जो है सोना है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे का जंक लगने से रोकने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो लोहे का जंक लगने से सबसे अच्छा तरीका जो है वह है कैथोड, मतलब कैथोड बनाकर, आयरन कैथोड बनाकर, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इथोक्सी इथेन कौन है? तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है, C two H five O C two H five जो है इथॉक्सी इथेन है, तो इसका जो आंसर है सत्ताईस का वो ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें मैग्नीशियम है? तो निम्न में से जो है मैग्नीशियम जो है क्लोरोफिल में होती है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक अधिशोषण में कितनी परतें होती है? तो अधर रासायनिक अधिशोषण में जो है निम्नलिखित में से जो है एक परत होती है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेकेलाइट फिनॉल में किसके साथ अभिक्रिया द्वारा प्राप्त होता है? तो बेकेलाइट फिनॉल में जो है वह फॉर्मेलिडे फॉर्मल्डिहाइड के द्वारा जो है अभिक्रिया द्वारा प्राप्त होता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसंयोजक यौगिक K four N I C H four में निकल की ऑक्सीकरण अवस्था क्या होती है? तो निकल की ऑक्सीकरण अवस्था जो है वह जीरो होती है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन अत्यधिक क्षारीय है? तो निम्नलिखित में से जो है C six H five two N H जो है सबसे ज़्यादा जो है क्षारीय है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोनोहाइड्राइट एल्कोहल का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो मोनोहाइड्राइट एल्कोहल का जो सामान्य सूत्र होता है वह जो है C N H two N plus one O H होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो दूध जो है निम्नलिखित में से पायस का जो है उदाहरण है, तो इसका जो आंसर है चौंतीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन फर्स्ट होगा। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लेना किसका अयस्क है? तो ग्लेना जो है वह एजी एजी का अयस्क है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर नहीं उत्पन्न करता है, तो मानव शरीर जो है विटामिन को जो है उत्पन्न नहीं करता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा समीकरण दिया हुआ है Z N solid equal Z N square, तो इसका जो आंसर होगा सैंतीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, डे, डैनियल सेल इसको आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, C H three C N के अवकरण से प्राप्त होता है, तो C H three C N के अवकरण से जो प्राप्त होता है वह C two H five N H two होता है, तो अड़तीस का जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्रबल अम्ल है, तो निम्नलिखित में से जो सबसे प्रबल अम्ल है वह H C L O four है, तो इसका जो आंसर होगा उनचालीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं चालीस। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे, क्योंकि मैं इतना मेहनत करके आप लोगों के लिए आंसर ला रहा हूं, तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है, दो सौ चौंतीस ग्राम चीनी के घोल में 34.2 ग्राम चीनी के चीनी है, घोल का मोलन सांद्रता क्या होगा? तो घोल का जो मोलन सांद्रणन होगा वह होगा जीरो दशमलव वन, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अभिक्रिया का प्रमुख निम्नलिखित में से कौन होगा? यह आपको प्रक्रिया दिया हुआ है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है, सी ओ सी एल टू होगा इसका आंसर इकतालीस का। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो बयालीस नंबर क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है, I P U C name of aceto एसीटोन का पूछा हुआ है आपको I P U C N M, तो एसीटोन का जो I P U C N M होगा वह प्रोप्रो-, प्रोपोन होगा। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है, प्रोपेनॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अभिक्रिया का प्रमुख प्रतिफल क्या है? तो इसका जो अभिक्रिया है तैंतालीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, C six H five N H two होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम मीठा अभिकर्ता है? तो निम्नलिखित में से जो कृत्रिम मीठा अभिकर्ता है वह है इनमें से सभी सेक्रोज, एल्टोफ्रोज, सोडियम, सोडियम साइक्रोमेटेज, यह सभी जो है निम्नलिखित में से कृत्रिम मीठा है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है? तो निम्न में से जो प्राकृतिक, प्राकृतिक बहुलक है वह प्रोटीन है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेक्सोटामाइन प्लेट आईवी क्लोराइड का सही सूत्र क्या है? तो इसका जो सूत्र सही है वह ऑप्शन ए है, P T N H three six C L four. Next question देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है? तो निम्नलिखित में से जो अक्रिस्टलीय ठोस का जो उदाहरण है वह है ग्लास, मतलब कांच, इसका आंसर होगा। तो सैंतालीस का जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अनुसंख्यक गुण धर्म है? तो निम्न में से जो अनुसंख्यक गुण धर्म है वह जो है परासरण दाब है, मतलब ऑस्मोसन प्रेशर है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मोल ए एल थ्री प्लस को ए एल में तो अपचयन के लिए आवेशित की आवश्यकता होगी। तो एक मोल में जब ए एल थ्री को ए एल के अपचयन के लिए आवेशित करेंगे तो उसमें जो है थ्री दशमलव zero into ten to power five coulomb की आवश्यकता होगी। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिकारक अणुओं को उत्पादन में परिवर्तित होने के, के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा होती है। तो आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा जो है वह स्थितिज ऊर्जा, ऊर्जा होती है, मतलब पोटेंशियल एनर्जी होती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक अधिशोषण में लगभग ऊष्मा उत्सर्जित होती है। तो इसमें जो ऊष्मा उत्सर्जित होती है वह बीस से चालीस होती है। तो इक्यावन का जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट देखेंगे बावन नंबर क्वेश्चन, तो बावन का क्वेश्चन नंबर है, एस एन टू क्रियाविधि में निर्माण होता है। तो एस एन टू क्रियाविधि में जो निर्माण होता है वह होता है कार्बोधनायन का। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा यौगिक जल में विलय है? तो निम्न में से जो यौगिक जल में विलय है वह है C H C L three. तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोनियम समूह आई सी एल के कार्बन में कौन सा प्रकलन होगा? तो इसमें जो होगा वो ऑप्शन बी है, एस पी टू होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, फॉर्मल्डिहाइड को NaOH में विलय के साथ गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है? तो फॉर्मल्डिहाइड को NaOH में जब हम विलय करेंगे तो उससे जो है हमें मीथेन अल्कोहल जो है प्राप्त होगा। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन थर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रिया C six H five N equal N plus C L minus का उत्पादन क्या होगा? तो अभिक्रिया का जो यह उत्पादन होगा वह होगा फिनॉल। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रिया O H C H two minus C H O four C H का उत्पादन क्या होगा? तो अगर इस अभिक्रिया को हम करेंगे तो इसमें से हमको जो होगा एन हेक्सेन जो है हमें प्राप्त होगा। तो इसका जो आंसर है संतावन का वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें P pi equal D pi बंधक है? तो निम्न में से जो है पी पाई और डी पाई जो बंधक है वह एनओ एनओ थ्री में है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग सोलह के तत्व कहलाते हैं। तो वर्ग सोलह के जो तत्व हैं वह कैल्कोजन कहलाते हैं। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्रथम सकर्मक श्रेणी में उत्तम ऑक्सीकरण अवस्थित प्रदर्शित करने वाला तत्व कौन है? तो वह जो है तत्व करने वाला सी आर है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस तत्व को फोर एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप में भरता है? तो निम्न में से जो है लेंथेनाइड्स को जो है फोर एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप में भरता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट बासठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि मैं इतना मेहनत करके आप लोगों के लिए आंसर प्रोवाइड करवा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, K three C R C two O four three में सी आर का उप संयोजक संख्या कितना है? तो सी आर का उप संयोजक संख्या जो है तीन है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी सेल अभिक्रिया की समावस्था में सेल का विद्युत वाहक बल ईएमएफ मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स कितना है? तो इसमें जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वह शून्य होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट हमारा एक अभिक्रिया है, इसका अभिक्रिया से हमें क्या प्राप्त होगा? तो इस अभिक्रिया से हमें जो है फिटिंग अभिक्रिया प्राप्त होगा, फिटिंग फिटिंग रिएक्शन प्राप्त होगा। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनॉल को सेलिसाइट एल्डिहाइड से निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया के द्वारा परिवर्तन किया जा सकता है? तो फिनॉल को जो है सेलिसाइट एल्डिहाइड में से निम्नलिखित में से जो है वह कोल्ट अभिक्रिया के द्वारा जो है प्राप्त किया जा सकता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है, कोलेब रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्राथमिक एमीन की पहचान किसके द्वारा की जाती है? तो प्राथमिक एमीन की पहचान जो है निम्नलिखित में से C H C L three plus K O H के द्वारा जो है पहचान की जाती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्कॉर्बिक अम्ल है। तो निम्नलिखित में से जो एस्कॉर्बिक अम्ल है वह है विटामिन। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, वह पदार्थ जो शरीर के शरीर के ताप को कम करता है वह क्या कहलाता है? तो वह पदार्थ जो शरीर के ताप को कम करता है वह जो है एंटीपायरेटिक कहलाता है, मतलब ज्वरनाशी कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रवा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है तब कौन सा दोष होता है? तो उस समय जो है फ्रेकल दोष होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे एंड लास्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है C A N O three two में वाट हॉर्स गुणक होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है, दो होता है। तो यह जो था सत्तर क्वेश्चन था आज के केमिस्ट्री का एग्जाम का, तो रियल क्वेश्चन है, रियल आंसर मैंने दिया है, एक भी आंसर गलत नहीं है। तो आप मैच करके देख ले कि आपको कितना नंबर आ रहा है। तो अगर आप अब नए हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video, please like share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.